आज हम लोग बात करेंगे पी ब्लॉक में औग जो एसीड ऑफ सल्फर के बारे में देखो बहुत इजी है यह पहले एक पॉइंट मैं किलियर कर दूँ एस से क्या होता है सल्फर और एस से होता है सिक्स इस से क्या पॉइंट बनाया मैंने कि वीनो सल्फर के लाज शेल में छे एलोक्तण होते हैं यह सभी को मालूम है सल्फर का जो मैग्जिमम उस्टेट हो सकता है वो पलस सिक्स हो सकता है यह भी सिक्स उसी में 4 bond बनाएगा, that is one of the thing, but हमने यहां से क्या connect क्या, कि S से sulfur, S से 6, that means 6 electron last cell में, 6 oxidation state magnesium, and magnesium 6 bond यह form कर सकता है, clear a point, okay, now, sulfur के oxo acid, या sulfur के खांदान वालों का naming का क्या scheme होगा, तो वो very simple है, कि आपको sulfur word पूरा लिख देना है, और इसके पीछे आपको आइदर अस लगाना या एक, suffix के form में, जैसे sulfurous या sulfuric acid, right, तो यह रहेगा, इससे पहले, इससे पहले prefix में, आपको यह नाम add करने को मिलेंगे, pyro, प्यार से add कर देंगे, pyro, तो क्या हो जागा, pyro sulfurous acid या pyro sulfuric acid, similarly paroxo word use कर सकते हैं, परतिष्ठा में उसके नाम के आगे, paroxo add कर सकते हैं, hypo word add कर सकते हैं, हक से उसके नाम के पहले हम, hypo word add कर सकते हैं, meta word generally यहाँ पे use नहीं होता है, but meta भी, बहुत सारे oxo acid में meta word use होता है, but इसमें नहीं होगा, थायो यहाँ होगा, और थपर मैंने क्यों लिखा है, क्योंकि थपर से डर नहीं लगता सहाब, assess linkage से लगता है, थायो तब ही आप use करेंगे, जब sulfur sulfur direct bond बना रखा होगा, sulfur sulfur के बीच linkage होगे या bond होगा तो, तो यह use होगे, again ortho यहाँ पे use नहीं होता है, अब हम बात करते हैं, tricks की जिसके लिए रफी सर जाने जाते हैं, तो ध्यान से देखो, अभी जो मैं trick देने जा रहा हूँ, उससे आप, और जो acid of sulfur के name, formula और structure, तीनों ही आपकी आँखों के सामने होगा, खुली किताब की तरह, इसलिए इससे आने वाले कोवी प्रावलम को आप बहुत easily कर लोगे, और बहुत fast भी, तो कैसे तो ध्यान से देखो, trick का point यह है कि आपको एक word कब लगाना है, एक word आपको तब लगाना है, जब आपका sulfur highest oxidation state that is 6 में होगा तो, अगर sulfur कहीं पे, उसके oxoacid में plus 6 oxidation state में, तो कौन सा आपको word लगा देना, sulfur के पीछे 1 word, अगर उसी का anion होगा, एक वाले का अगर anion आपने बनाया है, तो उसमें 8 word लगेगा, जैसे ध्यान से देखो, H2SO4, sulfur plus 6 में है, तो नाम क्या हो जाएगा, sulfur में एक जोड़ दिया, और अगर इसी का anion बनाते, SO4 minus 2 anion, तो नाम क्या जाता, sulfate, 8 word लग गया, similarly, आप us कब लगाएंगे, अस आपको तब लगाना है, जब sulfur, उसके maximum oxidation state से, 2 unit less oxidation state में, that means, 6 में से 2 गया तो 4, अगर sulfur plus 4 oxidation state में है, तो आपको अस वर्ड लगाना है, similarly, अस वाले का अगर anion होगा, तो आपको 8 लगाना है, for example, H2SO3, sulfur यहाँ पे plus 4 में, तो इसका नाम क्या जाएगा, sulfurous, अस वर्ड जोड़ दिया, right, sulfurous, और अगर उसी का anion लेते हम, तो SO3 2 minus, तो इसका नाम क्या जाता, sulfite, clear a point, and now, the man trick, कि आपको क्या करना है, sulfur के किसी भी acid का name, formula, या structure, कुछ भी draw करना हो, समझना हो, तो आपको क्या करना है, either 1 वाला pick-up करना है, either 1 वाला pick-up करना है, या फिर us वाला pick-up करना है, fix हैं, इन ही दोनों में से, कोई एक pick-up करना है, कौन सा pick-up करना है, तो देख लो, जो name दिया, उसमें पीछे क्या लगाया है, 1 लगाया है या us, 1 लगाया है, तो 1 वाला pick-up करते वे बना देना है, us लगाया है, तो us वाला pick-up करते वे बना देना है, करना क्या very simple अस या एक वाला molecule उठाना है उसके अगर दो molecule ले करके एक water अपने हटा दिया तो प्यार से उसके नाम के आगे pyrovert लगा देना है अगर pyro में एक oxygen अपने जोड दिया तो परतीष्ठा में इसके नाम के आगे paroxover लगा देना है अगर एक oxygen कम कर दिया तो हक से इसके नाम के आगे hypo लगा देना है जो कि इस case में thayo के नाम से भी जाना जाएगा क्यों? क्योंकि sulfur sulfur के बीच linkage जाएगे ध्यान दे sulfur sulfur के बीच linkage के मतलब है कि sulfur sulfur के बीच bond होना चाहिए वो single bond भी हो सकता है double bond भी हो सकता है sulfur sulfur अगर directly connected है तो thayo what use करेंगे जो कि mainly hypo में होता है तो hypo का दूसरा नाम क्या हो जागा? thayo ये point के लिए रहो नाचिए ध्यान दो कि यहाँ आप दो molecule ले करके एक water हटा रहो तो pyro इसमें oxygen जो रहो तो पर oxo तो right तो इसलिए दो molecule से बना रहे है तो हो सकता है कि आपको dye word भी add करना पढ़े क्योंकि दो molecule के थुरू ये बन रहा है और direct हम इसमें भी चाहे तो oxygen add कर सकते थे और subtract कर सकते थे इसमें अगर आपने oxygen यूज़ कर दिया extra कर दिया तो क्या यूज़ करेंगे? पर ऑक्जो यहां भी होगा बट यहां पर ऑक्जो शिरिफ word यूज़ कर सकते हैं या फिर पर ऑक्जो से पहले आप mono word लगा सकते हो similarly यहीं से oxygen कम कर दिया तो तो hypo word लग जाएगा तो ये point भी दिया रखना है कि आस या एक वाला जब आपने pick up क्या है तो उसके दो molecule के थुरू भी बना सकते हैं और उसी के एक molecule के थुरू भी बन सकता है और अगर आपने एक ही molecule से water हटा दिया तो फिर उसके नाम के आगे महबबत में meta बट generally यहां पर कोई use नहीं होगा meta वाला scene इस case में तो I hope यह मेरा आपको tricks का scheme एकदम clear होगा कि हमें कैसे करना है तो चलिए अब हम बात करते हैं application की तो ध्यान से देखो मैंने H2SO4 pick up किया है तो H2SO4 में you know oxidation state plus 6 है तो इसका नाम क्या रखेंगे आप sulfur में आप add कर देंगे एक तो क्या हो जागा sulfuric acid right तो नाम very simple है sulfuric acid now इसका structure बनाना भी बहुत easy है right आपको H2SO4 है तो S double bond हो S double bond हो और दो hydrogen थे तो दो oxygen के साथ हो आटाच होंगे तो H2SO4 का यह structure हो गया यहां पे देख सकतो 4 sigma 0 lone pair से इसका hybridization हो जागा SP3 tetrahedral shape हो जाएंगे right अब इसके बारे में क्या क्या पूछा जा सकता है कि यह कितना H plus at a time दे सकता है that means इसकी basicity कितनी है तो 2 हो जाएगे वो सारे hydrogen जो oxygen से attach हो वही acidic hydrogen होंगे इसका एक और घर का नाम है that is called oil of vitriol right इसका एक common name है oil of vitriol यह धियान रखना है तो यह होगे आपका sulfuric acid pyro तो कैसे ध्यान से देखो मैंने चुपके चुपके दो इसके molecule बना दिये right और एक water निकलना है तो एक से H और एक से OH water के form में हमने बाहर कर दिया तो देखो आपकी आँखों के सामने structure है formula है name है right तो क्या हो गया SOS linkage आगिया इसका नाम क्या हो जागा यह पूरा इतना नाम तो रहेगा यह आप चलता रहेगा इसके नाम के पहले क्या लगा देना pyro तो देखो pyro sulfuric acid again इसका भी एक common name है घर का नाम है that is called oleum very very important formula क्या हो जागा H2S2O7 right अब again यहाँ से क्या क्या question पूछे जा सकते है कि केतना SOS linkage है इसकी basic CT केतनी है तो again यह 2H दे सकता है right इसका oxidation state तो अभी भी plus 6 है right oxidation state भी नहीं कारना very easy sulfur देख लो केतना oxygen से bond बनाया जेतना bond बनाया उतना sulfur पे plus लिया हो तो यहाँ पर आप देख सकतो 6 bond इसने बनाया तो plus 6 high digestion क्या है कितने S double bond O है कितने S O single bond है इस ताप से कोई भी question पूछा जा सकता आपको right और चुकि यह सब highest oxidation state में है तो यह एक अच्छा oxidizing agent का काम करेगा only oxidizing का यह काम कर सकता है now अगर आपने pyro में एक oxygen जोर दिया क्यों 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 क्योंकि sulfur already 6 bond बना रखा है तो अब इसे बात है यह बीच माएगा यहाँ पर द्यान से देखो क्या हो गया oxygen oxygen के बीच single bond है तो इसको peroxy linkage बोलते हैं इसलिए नाम क्या हो जाएगा per oxo now चुकि हमने जो यह बनाया वो दो molecule के थुरू बनाया इसलिए diver लगा देंगे per oxo dye और यह तो पुरा रहे गई sulfuric acid again इसका भी प्यार से घर का नाम क्या है martial acid क्या बोलते हैं इसको martial acid formula क्या हो जाएगा H2 S2 O8 तो इसलिए यह point ध्यान में रखना है और यहां पर क्या हो जाएगा H2 S2 O7 तो important point क्या है इन समय वो ध्यान देना है कि यही दो sulfur के ऐसे acid हैं कौन pyro and peroxo वाला यही दो एक ऐसा acid है जिसमें दो sulfur होते वे भी sulfur sulfur के बीच bond नहीं है बाकी जतना भी sulfur का oxo acid होगा ध्यान दे इस point को बाकी जतना भी sulfur का oxo acid होगा अगर उसमें minimum 2 sulfur है या 2 से जादा है तो भी चलेगा तो उसमें sulfur sulfur linkage आएगा ही except pyro जो आपकी आँखों के सामने क्योंकि SOS linkage है and peroxo जहां पे SOS linkage है समझगे बात तो यही दोनों में sulfur sulfur के बीच bond नहीं आता बाकी sulfur का जतना भी oxo acid होगा अगर उसके formula में minimum 2 sulfur है तो sulfur sulfur के बीच bond आना ही है और इस टाप के question कई बार पूछेगे तो यह आपको ध्यान में रखना है now very important कि अगर मैं pyro से एक oxygen कम कर देता तो कम कहां से होगा बीच से इस oxygen को हटा देना है तो देखो formula structure सबब के आपको के सामने चुकि हमने pyro से एक oxygen हटा दिया है तो हक से इसके नाम के आगर क्या लगा देना है hypo और यह पूरा नाम चलता रहेगा sulfuric acid क्यों क्योंकि यही से हमने इसको पूरा create किया इसलिए मैंने बोला था pickup point एक रखना उससे सब अब कहा जाएगा now the question is कि यहाँ पे ध्यान से देखो sulfur sulfur के बीच bond आ गया इसलिए सिर्फ sulfur के case में हम फिर उसका एक और नाम देते है thionic एक क्यों लगा क्योंकि एक वाले से हमने लिया था अगर अस वाले से लगते तो thionis हो जाता समझगे बाद तो divert क्यों यूज क्या है क्योंकि दो molecule के through बना रहे तो diethionic acid that means hyposulfuric acid को ही क्या बोल सकते है diethionic acid और इसका एक general formula आ जाएगा ध्यान से देखो इसमें कितना हेच 2H जो की corner पे लगे हुए sulfur अभी 2 है तो 2 वो किया और इसमें insert कर सकते हैं जितना चाहे और oxygen 6 है fix तो ध्यान से देखो oxygen आपका fix hydrogen fix शिरिफ sulfur के number increase होंगे इसलिए मैंने बोला है कि यह thionic series का हमारा formula हो गया इसमें basically कई वार question पूछे गए हैं अब आप n की value बढ़ाते जाओ जैसे suppose करो n की value 2 ले लिया तो sulfur total केतना हो गया 4 तो वो जो 2 sulfur है वो कहां आपको तो यही बीच में add करते हो जाना है क्यों क्यों क्योंकि sulfur 6 bond बनाएगा तो एक और important point है कि जब भी thionic series आप बनाएगे तो आप दोनो corner वाले sulfur को pack कर देंगे दोनो corner वाले sulfur को pack कर देंगे 6 bond के थूरू अब इधर कुछ भी attachment नहीं होगा जो भी होगा वो बीच में आएगा total 4 sulfur है इसलिए नाम क्या हो जागा tetra और यह किस से आया thionic से तो tetra thionic acid तो इस तरीके से आपको किसी का पूछ ले tri, tetra, pentahigza सबका आप structure बना सकतो और सब कुछ आप बता सकतो right? कितने SS linkage है यह पूछा जा सकता है क्या इसका oxidation state है तो यहाँ पे ध्यान से देखो oxidation state इसका plus 5 हो जागा इस sulfur का इस sulfur का भी आपका plus 5 होगा यह सब question कई वार पूछा गया यह sulfur का 0 हो जाएगा तो इस type की question कई वार पूछे गया है आपको ध्यान देना है similarly अगर मैं sulfuric में ही एक oxygen जोड देता तो तो अगर sulfuric में ही मतलब एक molecule में ही जोड देते तो again per oxo word तो आता ही है क्योंकि per oxy link के जा चुका है right? oxygen जोड है तो but यहाँ पे mono word लगाएंगे क्यों? क्योंकि फिर इसमें dye इसलिए लगाया क्योंकि दो molecule के थुरू आया नहीं तो फिर दोनों same हो जाते तो उसको difference create करने के लिए यहाँ पे mono और sulfuric acid रहे गए again इसका घर का नाम क्या है caros acid क्या बोलेंगे इसको caros acid घर का नाम एक point और very very important है कि जैसे यह sulfuric acid मैंने यहाँ pick up किया और अब suppose करो कि मैं एक oxygen हटा करकर के sulfur वहाँ पे लिया हूँ तो यह वाला formula बन जाएगा right अब इसका नाम क्या हो जाएगा very very important इसका नाम हो जाएगा चुकि sulfuric से आपने लिया है right और sulfur sulfur के बीच bond आगया तो क्या हो जाएगा very important कई बार यह भी पूछा गया थायो sulfuric तो थायो sulfuric कैसे बनाएगे sulfuric acid में से एक oxygen हटा करके उसकी जगा sulfur add कर देना है तो sulfuric से बनाया है चुकि sulfur sulfur में लिंके जाएगा इसलिए sulfuric से पहले थायो sulfuric और अगर इसका anion बनाएगे hydrogen हटा दोगे तो क्या हो जाएगा H2O3 2- तो anion का नाम क्या हो जाएगा थायो sulfuric 8 क्यों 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 बताय था एक का anion होगा तो 8 वर्ड लगाना है तो यह थायो sulfuric होंगे इसमें again important क्या है कि oxidation state इस sulfur का oxidation state plus 6 है और यह जो sulfur जो आपने oxygen हटा करके जो रहा है उसका minus 2 है तो यह भी कई बार पूछा गए इसलिए ध्यान देना है यहाँ पे sulfur का oxidation state तो देख लो आपको कोई भी चीज रटने की ज़रुरत नहीं है very very simple very very easy everything क्या पूछा जा सकता है और कितने टाप के question आ सकते है सब हमने clear किया है आपको oxidation state का भी थोड़ा खास ख्याल रखना है इन सब केसों में now next अगर मैंने H2SO3 लिया तो यहाँ पे oxidation state plus 4 है जो की 6 से 2 कम है तो नाम क्या हो जाएगा sulfur water के पीछे लगा देना अस तो क्या होजागा sulfurous acid जिसका structure यहाँ पे draw करेंगे यहाँ पे sulfur 4 bond बनाएगा S double bond हो और चुकि 2 hydrogen थे तो वो oxygen के साथ attach होंगे यहाँ पे 1 lone pair भी बचीगा इसके पास तो again यहाँ पे इसके पास 3 sigma 1 lone pair है तो 2 molecule चुपके चुपके draw कर दो और एक water आप हटा दो एक water हटा देंगे तो 1 से H और 1 से OH ले लो तो आपको यह वाला structure मिल जागा easily नाम क्या हो जागा चुकि 2 molecule लेकर के एक water हटा है तो प्यार से इसके नाम के आगे क्या लगा देना है pyro sulfurous acid अब यह चलता रहेगा यह वाला नाम pyro वर्ट स्रिफ आगे लग जाएंगे similarly अगर इसमें एक oxygen add कर दें तो वो oxygen बीच में insert हो जागा peroxy linkage आगया तो नाम क्या हो जागा peroxosulfurus acid तो ध्यान से देखना sum में एक-एक loan pair carry होते जा रहा है तो आप से पूछा जा सकता है इस structure में कितने loan pair है तो कितने loan pair है तो total बताना है sulfur के कितने loan pair है तो फिर sulfur के बताना है कितने pi bond है कितने sigma bond है कितने इसकी basic city होगी इस type का कुछ ही पूछ सकता है right now important point जो ज़्यादा तर यह वाला bond है तो इसका नाम क्या जागा thionus अज क्यों क्योंकि अज से चल रहा है thionus acid again thionus acid का एक पुरा series है और यहीं से वो series हम create कर सकते है ध्यान से देखो 2 hydrogen है fix sulfur आपका बीच में insert हो सकता है तो इसलिए n plus 2 oxygen fix है 4 तो h2s n plus 2 o4 यह आपका general formula हो गया किसी भी thionus acid का इसलिए इसका जो structure है वैसे ही same corner वाले sulfur को आपको pack कर देना है एक S double bond O से और एक OS से और एक lone pair से इधर आप कुछ भी attach नहीं होगा जो भी sulfur आएंगे बीच में आएंगे अगर माल लिजए 2 sulfur ले लेते तो total 4 हो जाता तो क्या नहीं हो जाता tetra thionus acid तो यह से point थोड़ा सा आपको ध्यान में रखना है now एक और point की ध्यान से देखो अगर यह sulfuric acid था इससे ही मैं एक oxygen कम कर देता तो क्या मिल जाता मुझे H2SO3 तो जैसे यह sulfuric है इससे कम क्या है तो नाम इसका क्या जागा hyposulfuric acid तो ऐसा भी हो सकता और hyposulfuric acid ही actually क्या है sulfurous acid तो इसलिए आपको देखना है कि वो कहां से create क्या जा रहा हमें exam में कैसे पता लगेगा तो इसके पीछे क्या लगा है 1 sulfuric 1 वाला लेना है और उससे oxygen करना है तभी hypo आएगा तो इस तकिये से आपको सारे acid का naming एकदम clear होना चाहिए कैसे exam में को भी word आए तो आपको पीछे देखो आस लगा है या 1 आस या 1 से pick up करते हुए आपको जो trick दिया है उससे आप acid का formula name structure और उससे related किसी problem को बहुत easily कर सकते है जाते जाते ग्यान की बाद और that is very very important कि कभी भी question में इस type का आजाए कि which contain SS linkage तो आप direct कर सकतो क्योंकि सभी में sulfur sulfur linkage होगा ही except pyro and peroxo अगर कहीं पर pyro है या peroxo है तो उसमें sulfur sulfur linkage नहीं होता है बाकि sulfur के जितने भी oxo acid है उसमें sulfur sulfur linkage होगा ही only condition के minimum for example अगर माल लेजिए ये given है आपको पता करना हो sulfur sulfur linkage होगा की नहीं without drawing structure तो इसमें yes होगा क्यों क्योंकि ये pyro या peroxo नहीं है ये o7 आ गया ये pyro है तो इसमें नहीं होगा ये o8 आ गया ये आपका peroxo है तो इसमें भी बाकी सभी में होगा only condition minimum 2 sulfur होना चाहिए second point that is very important कि H2SO4 से अगर मैंने 1 oxygen निकाल दिया और 1 sulfur add कर दिया तो formula क्या हो गया H2, H2O3 तो यहाँ पे बच्चों को जो सबसे ज़्यादा confusion होता है वो oxidation state में वो जो oxidation state निकालते हैं इस तरीके से करके hydrogen का 2, sulfur का 2X oxygen 3 है तो minus 6 is equal to 0 तो X2 आ गया तो यह जो X2 आया यह average आया है actually मैं आपको क्या मिलता है average oxidation state चुकि यहाँ पे 2 sulfur हैं तो दोनों का average निकाल आ गया exactly चाहिए आपको actual में चाहिए तो आपको बता रखा हूँ structure कैसे draw करना है एक oxygen हटा करके sulfur add कर देंगे इस sulfur का minus 2 होगा और इस sulfur का आपको plus 6 होगा ऐसा क्यों होगा सर्फ दोनों sulfur sulfur था तो यहाँ पे इसकी जो hybridization है वो ध्यान से देखो SP3 है और यहाँ पे SP2 है percentage S character increase होने से electronegativity increase होती है that's why यह ज़्यादा minus effect so करेगा तो इसपे minus आएगा इसपे plus आएगा अब अगर आप average निकालो plus 6 minus 2 का तो वो 2 आएगा इसलिए यहाँ actual आएगा structure draw करेंगे तो और ऐसे निकाल दोगे तो average आएगा similarly इस वाले में भी problem आता है बच्चों को H2S4O6 तो इसका oxidation state again उस method से आप निकालोगे तो क्या आजाएगा 2 plus 4X minus 12 is equal to 0 तो 2.5 आएगा जो कि again 4 sulfur का average करके आएगा आपको अगर exact चाहिए तो ध्यान से देखो यह thionic acid series वाले है कैसे H2SN plus 2O6 हो गया तो उसका आपको structure draw करना बता रखाऊ इधर से यह corner fix इधर से यह corner fix बीच में sulfur add करना है चुकि चार sulfur है तो 2 sulfur और आजाएंगे तो यह जो sulfur है इसका oxidation state plus 5 इधर corner वाले का भी plus 5 बीच वाले का 00 है right क्योंकि दोनो sulfur है electronegativity same है तो इसलिए अगर आप average निकालोगे तो 5005 by 4 तो कितना जाएगा 2.5 तो इसलिए careful होना है अगर exact पूछा है तो structure के थूँ जाएंगे average पूछा है तो आप direct उस method से निकाल सकते हो तो I hope यह पूड़ा और जो acid of sulfur का आपको बहुत अच्छे समझ माया होगा इस पे based आप किसी problem को easily कर सकते हो तो आप अगर चाते हो कि आपकी chemistry बहुत अच्छी हो तो आप हमसे जूड़े रहें और हमारी video lecture को share करते रहें Thank you